दोस्तों, अगर आप अपने बेली फैट को बहुत जल्दी ख़त्म करना चाहते हैं तो रात को सोने से पहले आप अपने बेड पर बैठे बैठे बस इस स्टेप को करें। सिर्फ इस एक उपाय से आपके पेट की लटकती हुई चर्बी कुछ ही दिनों में बिल्कुल गायब हो जाएगी। जी हाँ, ना ही आपको डाइट करना है बहुत ज़्यादा, ना ही कोई एक्सरसाइज करना है। आपकी पेट की चर्बी बिल्कुल पिघल कर एकदम पेट सपाट और स्लिम हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, अक्सर हम क्या करते हैं कि रात को जो खाना या जो भी रात का डिनर होता है, अक्सर हम लोग काफ़ी हैवी डिनर कर लेते हैं और जो है रात को काफ़ी देर से खाना खाते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा तला भुना फ्राइड भारी चीज़ें रात को खाते हैं, साथ ही आप रात को देर से खाना खाते हैं, तो ये मोटापा बढ़ाता है और वज़न बढ़ाने में मदद करता है, बेली फैट बढ़ाने में मदद करता है। साथ ही अगर आप रात को खाना खाने के बाद बेड पर लेटे लेटे ही मोबाइल या टीवी देखते रहते हैं या फिर आप बुक पढ़ते हैं लेटे लेटे और इसके बाद आप काफ़ी रात को आप सोते हैं, तो इससे भी वज़न बढ़ जाता है या फिर आपको दूसरे दिन सुबह सुस्ती आती है, आपको एनर्जी नहीं रहती, आपकी इम्यूनिटी भी लो हो जाती है, तो इससे पेट बढ़ जाना, वज़न बढ़ जाना, ये जो है प्रॉब्लम्स होती ही रहती हैं। जी हाँ दोस्तों, इसीलिए आपको रात को जो है खाना आपको जल्दी खाना है। जितनी रात आप जितनी देर से खाना खाओगे आप उतना ज़्यादा आपका मोटापा बढ़ेगा, क्योंकि वो खाना ठीक से डाइजेस्ट ही नहीं होगा। अगर खाना ठीक से डाइजेस्ट नहीं होगा तो ऑटोमेटिकली आपका वेट बढ़ जाएगा, आपका वज़न बढ़ना शुरू हो जाएगा, आपके हार्मोन्स इम्बैलेंस हो जाएंगे और आपको धीरे-धीरे मोटापा, बेली फैट आना शुरू हो जाएगा। कोशिश करें रात को आप सूप पीने की। रात को अगर आप कोई बहुत ज़्यादा तला भुना फ्राइड या भारी चीज़ें न खाएं, इससे अच्छा है आप सब्जियों का दाल, सब्जी, किसी भी चीज़ का आप सूप बनाकर पिएं। इससे क्या होगा, इस सूप में आप थोड़ा सा काली मिर्च, भुना हुआ जीरा, इस तरह के मसाले डालकर पिएंगे तो ये आपके बेली फैट को ख़त्म करेगा, आपके मोटापे को ख़त्म करने में आपको मदद करेगा। या फिर आप अपना खाना खाने से पहले आप एक बोल सूप ज़रूर पिएं। इससे क्या होगा, सूप आपको भरा भरा रखेगा, इसमें डाली हुई मसाले और सब्जियां आपके बॉडी से फैट को निकालने में भी मदद करेगी और जो है खाना जो भी है वो आप कम खाओगे तो इससे आपका बेली फैट कम होगा। और सूप बनाने के लिए अभी तो बहुत आसान तरीका हो गया है AGARO का ये सूप मेकर। AGARO का Elite Soup Maker जो है, इसमें आप बहुत आसानी से सूप बना सकते हैं। बस इसके अंदर आपको सब्जियां डाल देनी है, आप इसमें पानी डाल दें, नमक डाल दें और अपना अपनी इच्छा अनुसार जो भी मसाला आप इसमें डालना चाहते हैं डाल दें। चाहे आप सब्जियों का सूप बनाएं या आप दाल का सूप बनाएं, को जो भी आप सूप बनाना चाहते हैं, टमाटो सूप या कैरेट सूप, पम्पकिन सूप या फिर कोई भी सूप, आप इसमें सब्जियां डालें, मसाला डालें, पानी डालें और बस इसका ढक्कन लगा दें और अपनी चॉइस के हिसाब से आप चाहे तो इस, इसे, इसमें स्मूथ सूप बना सकते हैं या फिर आप इसमें चंकी सूप बना सकते हैं। अलग अलग मोड हैं और बहुत आसानी से इसमें सूप बन जाता है। आपको घंटों गैस के सामने खड़े रहने के ज़रूरत नहीं है, ना ही आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की भी ज़रूरत है। बस इस तरह से आप देखोगे कुछ ही देर में सूप बन जाता है और खुद ही ये बीप देता है। ऐसा नहीं कि आपको इसके सामने खड़े हो रहना है, बस आप इसका स्विच ऑन कर दें, ये जैसे ही सूप बन जाएगा ये ऑटोमेटिकली बीप देता है, जिससे आपको पता चल जाता है हाँ मेरा सूप बन गया है। तो बस गर्मा गर्म सूप आप पिए, आप देखोगे इतनी तेज़ी से आपका बेली फैट ख़त्म करेगा। आप अगर बहुत जल्दी अपना वेट कम करना चाहते हैं तो रात को आप सात दिन, सिर्फ सात दिन आप सूप पिएं रात को, कोई भी हैवी फूड ना लें। आप देखोगे आपका बेली फैट बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगा। और आप चाहे तो सूप रात, देर रात तक भी पी सकते हैं, क्योंकि अगर आपको जल्दी डिनर करने की आदत नहीं है, आप देर को रात को देर से डिनर करते हैं तो आप सूप पिए, कोई सॉलिड खाना ना खाकर आप सूप पिए, सब्जियों का सूप या कोई भी सूप आप पी सकते हैं देर रात तक। इसे आपको पेट, आपका पेट भरा भरा भी रहेगा और आपको बार बार भूख भी नहीं लगेगी, आपकी नींद अच्छी आएगी। और जो है सूप सिर्फ इतना ही नहीं, सूप आपकी इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है, आपको हेल्दी रखने में भी मदद करता है। साथ ही आपकी बॉडी बिल्कुल फिट और एक्टिव रहेगी और आपका बेली फैट भी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। तो दोस्तों इस उपाय को ज़रूर करें। और हाँ, रात को आप चाहे सूप ही पिए या आप खाना डिनर जो भी खाएं, रात को एकदम से खाने के बाद आप बिल्कुल बेड पर एकदम सोए नहीं। आपको एक चीज़ करनी है जो कि मैंने वीडियो के पहले ही बताया था। आपको क्या करना है, रात को खाना खाने के बाद 10 मिनट आपको पद्मासन में बैठना है। जी हाँ, घुटने को मोड़कर इस तरह से पद्मासन में बैठे। अगर पद्मासन में घुटने मोड़कर नहीं बैठ सकते तो आप इस तरह से भी बैठ सकते हैं। ये बेली फैट को कम करने में मदद करता है। और एक आप काम कर सकते हैं, आप अपने हाथों को इस तरह से मोड़े जिस तरह से मैं दिखा रही हूँ। इस तरह से हाथों को मोड़ने के बाद आप बिल्कुल नाभि के पास आपको अपने हाथों को रखना है। हाथों को इस तरह से मोड़े, बिल्कुल नाभि के पास अपने हाथों को इस तरह से रखें और इसके बाद आपको धीरे से आगे की तरफ झुकना है। लेकिन ये जो उपाय है इसे आपको खाना खाने के तुरंत बाद बिल्कुल भी नहीं करना है। कम से कम खाना खाने के ए, खाना खाने के एक घंटे बाद आपको ये वाला उपाय करना है। और रात को सोने से पहले आप इस उपाय को करें, ये आपके डाइजेशन को अच्छा कर देगा। आपका जो भी आपने खाना खाया है उस, उससे क्या है, फैट आपकी बॉडी में नहीं जमेगा, आपका सुबह पेट भी क्लियर हो जाएगा, आपकी बॉडी में जमा हुआ फैट भी बाहर निकालने में मदद करेगा। लेकिन मैं बार बार ही एक बात कहूँगी आपसे, जी खाना खाने के फ़ौरन बाद आप, आपको ये वाला एक्सरसाइज या ये वाला उपाय आपको नहीं करना है। खाना खाने के कम से कम एक घंटे बाद आपको ये वाला उपाय करना है, या तो आप खाना खाने से पहले इस उपाय को कर सकते हैं, जब आपका पेट खाली है उस टाइम भी आप इस उपाय को कर लें। इसके बाद आप अपना डिनर करें और डिनर करने के बाद कुछ देर पद्मासन में ज़रूर बैठें। कम से कम 10 मिनट आपको पद्मासन में ज़रूर बैठना चाहिए। पद्मासन में बैठने से डाइजेशन अच्छा होता है और साथ ही साथ जो है खाना अच्छे से डाइजेस्ट हो जाता है, जिससे क्या है कि आपकी बॉडी से फैट निकलने में मदद होती है। दूसरे दिन आपका पेट क्लियर हो जाता है और इससे आपके हार्मोन्स जो हैं वो बैलेंस रहते हैं और बॉडी में फैट नहीं जमता है। और जो ये उपाय आज मैं आपको बता रही हूँ, इसे आपको कितनी बार करना है, तो आपको जैसे इसको कम से कम 20 से 25 बार आपको ये वाला उपाय ज़रूर करना है। धीरे धीरे आपको नीचे सर को झुकाना है, एक से दस तक गिनती करनी है, फिर सर को ऊपर उठा लेना है। बस इस तरह से 20 से 25 बार आप करके देखिए, कुछ ही दिनों में आपका बेली फैट खत्म हो जाएगा, आपकी बॉडी में जमा हुआ एक्स्ट्रा फैट बिल्कुल निकल जाएगा। तो दोस्तों इसे ज़रूर ट्राई करें और आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक दें और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें।